सोहार की पहली ही रात हो गया ऐसा कांड की सारे सपने हो गई चकना चूल और नई दुलहन की तूट गई इसा से जिसके साथ जी ने मरने की खाई कसमे उसी की करतूट से हुआ ये हाथ सा excitement में दुलहे ने खाली पावर वाली दबाई और फिर भेडिया बन कर दुलहन पर तूट पड़ा उसके बाद जो हुआ उसने तबाह कर दी एक परिवार की खुशिया जिसको सौपी थी सारी जिन्दगी वो निकलेगा इतना बहशी किसी ने सोचा नहीं था एक तो चोरी और उपर से सीना जोरी दूलहे ने अपनी कर्तूत को छुपाने के लिए देखिये क्या किया जिस रात उसने वर माला गले में डाली थी उस रात उसने अपना सब कुछ इस शक्स के हाथों में सौप दिया था जिस दिन उस लड़की ने साथ फेरे लिये तो उसने शेरवानी प परिवार के लोग आंसों में डूबे हैं जिन अर्मानों के साथ बेटी को विदा किया था वो सब चिता की आग में राख हो गए और अब पूरा परिवार मातम में डूबा है मामला उतर प्रदेश के कानपुर का है माबाप की मौत के बाद भाई ने अपनी लाड़ली बेह परिवार के बेहन के साथ दरिंदगी की सारी हदे पार कर दी सेक्शूल पावर की दवाई खाने के बाद दूले ने लड़की के साथ सारी हदों को पार कर दिया और लड़की की हालत बिगड़ गई और जब उसको दिक्कत हुई तो ससुराल वालों ने मायके वालों पर ही आरोप लगा दिये और लड़की को ले जाने के लिए कहा शर्म की वज़ा से लड़की ने कुछ भी किसी को नहीं बताया लेकिन जब भावी ने जोर दे कर पूछा तो उसने आप बीती सुनाई उसे सुनकर परिवार के पैरो तले जमीन खिसक गई गायनी को दिखाया तो उस दान दहिस दे कर शादी जिसके साथ वो अपनी बेटी की कर रहे हैं उसके साथ ऐसा सुलोग होगा अगर उन्हें पता होता कि फेरो की आग चिता की आग बन जाएगी तो फिर वो कभी शादी के बारे में सोचते भी नहीं लेकिन अब सिर्फ अपसोस करने के अलाबा कुछ हो ही नहीं सकता दूले की excitement और ना समझी ने जहां उसे अपराधी बना दिया तो वहीं आब उसके उपर कानूनी action की तलवार लटक रही है इसलिए जागरुपता बहुत जरूरी है और sex education लोगों को देना बहुत जरूरी है नजाने कितनी लड़कियां लोक लाज की वज़